Hello friends, welcome back to my channel Shyna Goyal. So friends, I hope आप सभी फिट एंड फाइन होंगे, हेल्दी होंगे फ्रेंड्स। सो आज के सेशन में हम एक्सप्लोरिंग लाइब्रेरी का जो टॉपिक है, बिल्कुल फर्स्ट वाला, library its meaning, characteristics and importance, वो कंप्लीट टॉपिक हम इस सेशन में देखने वाले हैं। सो फ्रेंड्स, वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और अगर आपको ये पसंद आए तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। और देखिए जो प्रीवियस uh, इसके question papers हैं वो आपको चैनल की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, आप वहाँ से इसको देख सकते हैं। So friends, now without wasting any time let's begin with the topic. तो देखिए लाइब्रेरी होता क्या है हम सभी को पता है, लेकिन हमारे पास कंटेंट नहीं होता कि हम इसमें लिखें क्या। स्कूल में लाइब्रेरी होती है, लाइब्रेरी क्या है, एक कलेक्शन ऑफ सोर्सेज है इंफॉर्मेशन का। हमारे पास वहाँ पे बुक्स भी होती हैं, मैगजीन्स होते हैं, जर्नल्स होते हैं, न्यूज़पेपर्स होते हैं, रेफरेंस बुक्स होती हैं, कितना कुछ होता है, ठीक है। तो लाइब्रेरी क्या है basically, it is a collection of sources of information and similar resources made accessible to a particular community for reference और बोरो। ठीक है, हम बोरो कर सकते हैं, रेफर कर सकते हैं। पर्टिकुलर कम्युनिटी का मीनिंग क्या है कि जिस स्कूल में लाइब्रेरी है उसी स्कूल के बच्चे उसको असेस कर सकते हैं, ऐसे तो नहीं कि दूसरे स्कूल के बच्चे उसको आकर असेस करेंगे, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं इसके मीनिंग में हम क्या बोलेंगे, मीनिंग इसका है कि लाइब्रेरी क्या है, it is a place of preservation of books. जहाँ पर इतनी सारी बुक्स स्कूल में होती हैं, एक्स्ट्रा बुक्स होती हैं, तो एक ऐसी जगह जहाँ बुक्स को बेटर वे से प्रिजर्व करके रखा जाता है, कलेक्शन होती है बुक्स की, यहाँ पर कैटेगराइज कर सकते हैं हम बुक्स को। बुक्स आर फॉर यूज, ठीक है। तो लाइब्रेरी एक ऐसी जगह है जहाँ पर बुक्स यूज़ के लिए होती हैं। वो यूज़ किसके लिए है, स्टूडेंट्स के लिए है, टीचर्स के लिए भी है, दोनों के ही बेनिफिट के लिए है। Library as a social organ या फिर ऑर्गेनिज्म, ठीक है, एक सोशल, क्योंकि ये सभी के लिए है, students irrespective of any class, ठीक है, हर क्लास का बच्चा यहाँ पर आकर बुक इशू करवा सकता है फॉर स्पेसिफिक टाइम पीरियड जितना उनको अलॉट किया हुआ है, ठीक है। तो टीचर्स भी आते हैं, वो भी बुक इशू करवा सकते हैं। तो एक तरह से ये समाज सेवा का काम करती है, इसलिए इसको एक सोशल ऑर्गन या फिर सोशल ऑर्गेनिज्म हम कह सकते हैं। Then it is the institute of self development. अब देखिए बच्चे के पास अगर वो मैथमेटिक्स की अपनी कोर्स बुक फॉलो कर रहा है, उसको एक्स्ट्रा सम्स करने हैं, तो वो लाइब्रेरी में जाएगा, रेफर करेगा अपने लेवल की जो बुक्स हैं क्लास की, तो एक्स्ट्रा बुक्स मिलती हैं, यानी कि सेल्फ डेवलपमेंट होती है, पूरी मास्टरी हो जाती है बच्चे की टॉपिक में, जितने ज़्यादा वो प्रैक्टिस करेगा सम्स को। ये सिर्फ मैथमेटिक्स की एग्जांपल है। अगर हम ई वी एस की बात करें, ठीक है, मॉरल एजुकेशन की बात करें, जहाँ पे मॉरल वैल्यू सिखाई जाती हैं, कोई लाइफ इवेंट्स होती हैं, बिब्लियोग्राफीज होती हैं, सारी चीज़ों से बच्चा क्या सीखता है, उसको एक्स्ट्रा नॉलेज गेन होती है। तो लाइब्रेरी क्या है कि इंस्टीट्यूशन ऑफ गेनिंग इंफॉर्मेशन। ये इंफॉर्मेशन आपके कोर्स के रिलेटेड भी हो सकती है, ठीक है। करिकुलम, करिकुलर इंफॉर्मेशन भी हो सकती है, एक्स्ट्रा करिकुलर भी हो सकती है, या फिर आपकी कोई लेजर टाइम एक्टिविटी, आप कोई रेसिपी देखना चाहते हैं तो वो भी आपको मिल सकती है, ठीक है। आप कोई लेटेस्ट न्यूज़ देखना चाहते हैं तो वो भी आपको वहाँ पे मिल सकती है। तो लाइब्रेरी क्या है, एक कलेक्शन ऑफ ऐसा सोर्स है जहाँ पे हम किसी भी तरह की इंफॉर्मेशन को असेस कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए लाइब्रेरी में क्या कुछ होता है, हम देख सकते हैं। लाइब्रेरी इंक्लूड्स, इसमें बुक्स होती हैं, बुक्स में आप फिर इसको फर्दर कैटेगराइज कर सकते हो, फिक्शन, नॉन फिक्शन बुक्स, ठीक है, text books and other leisure activity वाली बुक्स जो होती हैं वो हो सकती हैं। तो इसमें न्यूज़ पेपर्स होते हैं, न्यूज़ की पेपर की क्लिपिंग्स होती हैं जो इंपॉर्टेंट हम कहते हैं स्कूल का फंक्शन हुआ था, न्यूज़पेपर में आई थी उसके फ़ोटो, तो वो सारी प्रिजर्व करके रखी जा सकती हैं। मैगजीन्स होती हैं, जर्नल्स होते हैं, रिसर्च पेपर्स होते हैं, ई बुक्स यानी कि इलेक्ट्रॉनिक बुक्स होती हैं, ठीक है, ऑडियो बुक्स अवेलेबल होते हैं यहाँ पे, प्रिंट मीडिया होता है, देन मैप्स अवेलेबल होते हैं एंड फिल्म्स। ये सारी चीज़ें क्या हैं, लाइब्रेरी में इंक्लूड होती हैं। अब देखिए इसकी जो एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स हैं, अभी एक चीज़ मैं आपको बता दूं, जो एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स हैं या इम्पोर्टेंस है, कुछ हद तक ये सिमिलर होते हैं, क्योंकि हम कहते हैं कि लाइब्रेरी का एम क्या है, उसका ऑब्जेक्टिव क्या है, लाइब्रेरी क्या पर्पस सॉल्व कर रही है, तो वही उसकी इंपॉर्टेंस बन जाएगी कि लाइब्रेरी की इंपॉर्टेंस क्या है, ठीक है। थोड़ा सा ही हेर फेर होता है इन चीज़ों में। तो देखिए अगर आपको कई बारी आप ऑब्जेक्टिव मिस कर जाएं या फिर इंपॉर्टेंस मिस कर जाएं ना, तो ये एक ट्रिक है कि जो आपको ऑब्जेक्टिव्स आते हैं उसको इंपॉर्टेंस के रूप में आप आंसर बनाकर उसका लिख सकते हैं। बाकी हम दोनों टॉपिक्स इस सेशन में डिस्कस करेंगे तो पॉइंट्स आपको नजर आ जाएंगे। सबसे पहला हमारा जो ऑब्जेक्टिव है, ऑब्जेक्टिव्स ऑफ लाइब्रेरी हमारे पास क्या है, टू सपोर्ट एजुकेशनल प्रोग्राम। जिस इंस्टीट्यूशन में आप पढ़ रहे हैं, जो स्कूल में आप पढ़ रहे हो, ठीक है, आपका जो कोर्स है उसको सपोर्ट करता है एजुकेशनल प्रोग्राम को। कौन-कौन से पॉइंट्स इसमें आ सकते हैं, अगर आप कोई प्रोजेक्ट बना रहे हो उस पर आपको हेल्प चाहिए, एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए, आप लाइब्रेरी जाओगे, ठीक है। सेमिनार आपको प्रिपेयर करना है टॉपिक पर, तो आपको डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन चाहिए ना, तो उसकी काफ़ी सारी जो रेफरेंस बुक्स होंगी आप वहाँ से चेक करेंगे, या फिर कोई पर्सन पर आपको सेमिनार देना है, ठीक है, एग्जाम्पल्स आपने फेमस पर्सनालिटीज़ की लेनी है तो उनकी जो बायोग्राफीज होती हैं वो आप चेक कर सकते हैं। देन आपको असाइनमेंट करना है या होम एग्जामिनेशन है, सभी के लिए जो हमें अपना स्टडी मटेरियल मिलेगा वो कहाँ से मिलेगा, लाइब्रेरी से। तो लाइब्रेरी का ऑब्जेक्टिव है कि ये सपोर्ट करे एजुकेशनल प्रोग्राम को। क्लियर, ये चारों के चारों पॉइंट्स आप इसमें मेंशन कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए क्या है, Inculcate and enhance reading habits. Naturally बच्चों की जो रीडिंग हैबिट्स हैं, बोलकर जब हम पढ़ते हैं ना कि जितनी हम ज़्यादा रीडिंग करते हैं उतनी हम लैंग्वेज में फ्लुएंट होते हैं। फ्लुएंट मीन्स बिना रुके बहुत स्मूथली हम लैंग्वेज को बोल सकते हैं, पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो इनकलकेट मतलब बच्चों में पैदा करना, उसकी हैबिट एनहांस करना मीन्स उसको बढ़ावा देना, ठीक है। देन थर्ड पॉइंट क्या है, to select good books for the library. Good books का मतलब क्या होता है, ऐसे थोड़ी है कि बाइंडिंग सिर्फ अच्छी होनी चाहिए। गुड बुक्स का मीनिंग क्या है कि वो सभी के काम आए विद रिस्पेक्ट टू करिकुलम। जो सिलेबस है किसी भी क्लास का है, सभी क्लासेस के रिगार्डिंग करिकुलम के अकॉर्डिंग बुक्स होनी चाहिए। बच्चों के इंटरेस्ट की बुक्स हों, जो बुक्स ज़्यादा डिमांड की जाती हैं उसकी जो कॉपीज़ हैं वो ज़्यादा हों, ठीक है। बच्चों का इंटरेस्ट देखा जाए, ये पॉइंट रिपीट हो गया। फिर बच्चों के लेवल के अकॉर्डिंग, जैसे क्लास सिक्स के बच्चों ने जाना है, क्लास टेन के बच्चों ने जाना है लाइब्रेरी में, तो उनके लेवल की हर क्लास की बुक अवेलेबल होनी चाहिए और कुछ कॉपीज़ ऐसी होनी चाहिए कि बच्चे रैंडमली उन चीज़ों को अपना बोरो कर पाएँ या फिर हम कहते हैं कि इशू करवा पाएँ लाइब्रेरी से। Then development of self study habits. अब लाइब्रेरी एक ऐसी जगह होती है जहाँ पे बिल्कुल साइलेंट स्टडी होती है। अब बुक उठाते हैं, बैठते हैं, पिन ड्रॉप साइलेंस के साथ पढ़ते हैं, फिर वापस वापस रख के चले जाते हैं, ठीक है। तो सेल्फ स्टडी की हैबिट्स बच्चों में जनरेट होती है। Then is to expertise teachers. अब देखिए टीचर्स ने भी तो अपडेट रहना है, टीचर्स अपडेट रहेंगे तभी तो वो बच्चों को अपडेटेड इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर पाएंगे। तो लाइब्रेरी में जो लेटेस्ट रिसर्च पेपर्स होते हैं, जर्नल्स होते हैं, वो अवेलेबल होते हैं। तो जो टॉपिक टीचर्स ने पढ़ाना है, लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन उसके रिगार्डिंग जो भी होती है, ठीक है, जो लॉन्च की गई है लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन, वो वहाँ पर जाकर उसको देख सकते हैं, अपडेट होते हैं, फिर क्लास में जाके अपडेटेड चीज़ बच्चों को सिखाते हैं, ठीक है। Then develop self learning skill of learner. अब सेल्फ लर्निंग देखिए, एक तो होती है सेल्फ स्टडी, रीडिंग हैबिट्स, ये कुछ कुछ सिमिलर पॉइंट्स हैं, लेकिन सेल्फ लर्निंग स्किल होता है कि एक टॉपिक के रिलेटेड आपने काफ़ी सारी चीज़ें सेल्फ स्टडी कर ली, फिर उसको लर्न करना बैठकर, बिल्कुल साइलेंस का माहौल होता है वहाँ पर, लर्निंग क्या है एनहांस होती है, वहाँ पर पूरी शांति होती है, तो बच्चों की जो कंसंट्रेशन है ना वो बहुत बढ़िया बनती है लाइब्रेरी में। Then to create proper atmosphere for peaceful study, वही जो हमने डिस्कस किया है कि पीसफुल स्टडी के लिए एटमॉस्फेयर प्रॉपर हो, जिस बच्चों को ज़्यादा कंसंट्रेशन की ज़रूरत है या फिर जो ज़्यादा पढ़ाई करना पसंद करते हैं तो उनके लिए बेस्ट एनवायरनमेंट होना चाहिए लाइब्रेरी के अंदर। Source of recreation and entertainment. अब लाइब्रेरी में देखिए कॉमिक बुक्स भी होती हैं, सोर्स ऑफ रिक्रिएशन, आप कुछ क्रिएटिविटी का ढूंढ रहे हैं, कोई कुकरी बुक्स होती हैं, ठीक है, जहाँ पे कुकिंग की क्लासेस या फिर best out of waste material, इस तरह की कोई चीज़ें होनी चाहिए जहाँ पर बच्चे अपना लेजर टाइम यानी कि फ्री टाइम में आकर अपना टाइम प्रॉपर वे से स्पेंड कर पाएँ, उनका मनोरंजन भी हो और स्टडी से थोड़ा सा थोड़ी देर उनको राहत भी मिल पाए।
नेक्स्ट है proper use of leisure time, ये हम डिस्कस कर चुके हैं। Then to provide miscellaneous information. अब देखिए सिर्फ कोर्स के रिलेटेड नहीं, fiction books, non fiction books कोई भी होती हैं आपकी, बिब्लियोग्राफीज होती हैं, एनसाइक्लोपीडिया होता है, ठीक है। साइंटिफिक एटीट्यूड बच्चों का इंक्रीज हो तो जो साइंस में एक्सपेरिमेंट्स हुए हैं, मैथमेटिक्स कोई शॉर्टकट फार्मूलाज की बुक्स, ठीक है, अलग अलग तरह की इंफॉर्मेशन बच्चों को वहाँ पर मिलती है। देन इज डेमोक्रेटिक एनवायरनमेंट. ये वर्ड का मीनिंग क्या है कि irrespective of any class anything, हर बच्चे को बिना किसी भेदभाव के बुक इशू कर दी जाती है या फिर हर बच्चा बुक वहाँ पर आकर रीड कर सकता है, ठीक है। डेमोक्रेटिक एनवायरनमेंट होता है, फर्स्ट कम फर्स्ट सर्विस जिसको हम बोलते हैं, first come first service, F C F S. ये लाइब्रेरी का फंडा होता है कि जो बच्चा पहले आया उसको पहले बुक इशू कर दी जाएगी, ठीक है। देन क्या है, it is cost effective, it should be cost effective, क्योंकि देखिए हर बच्चे के आ, हम कहते हैं कि हर बच्चा हर बुक परचेज नहीं कर सकता, तो बच्चे ने पढ़ना ही है, वहाँ से अपनी notes बना सकते हैं। एक जो कोर्स बुक है बच्चा परचेज कर लेता है और बाकी की बुक्स जो हैं वो इशू करवाकर टाइम टू टाइम जो उनको चाहिए वो फोटो कॉपी करवा ले या फिर नोट डाउन कर ले इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। तो ये कॉस्ट इफेक्टिव होती है टेक्निक लाइब्रेरी में जो हम स्टडी करने जाते हैं बुक्स को। देन प्रोवाइड न्यूज़पेपर क्लिपिंग्स, जो हमने डिस्कस किया था कि जो इम्पॉर्टेंट क्लिपिंग्स होती हैं, कोई हिस्टोरिक इवेंट हुई या फिर स्कूल को कोई प्राइज़ मिला, स्कूल ने कोई अचीवमेंट की, न्यूज़पेपर में क्लिप्स आती हैं, उनको प्रिजर्व करके रखते हैं। या फिर जो एलुमिनी मीट होती है, एलुमिनी मीट बोलते हैं इसको, जब जो सीनियर्स होते हैं ना, पुराने बच्चे होते हैं, बड़े हो जाते हैं, लाइफ में कुछ अचीव करते हैं, तो वो दोबारा स्कूल में आते हैं मीट करने के लिए या फिर पार्टी इसको हम कहते हैं, तो उनकी फ़ोटोग्राफ्स जो हैं न्यूज़पेपर में आती है, वो प्रिजर्व करके रख सकते हैं। Clear. Then provide reference books, ये सारे चक्कर रेफरेंस बुक्स का ही तो है। टीचर्स ने कोई और बुक को रेफर करना है, ठीक है, कोई एक्स्ट्रा सम्स करवाने हैं, जैसे हायर क्लासेस में नाइन्थ क्लास है, टेंथ क्लास है, वहाँ पर टीचर सिर्फ अपनी बुक तक सीमित नहीं रहते। जैसे मैथमेटिक्स में हम कहते हैं हम एनसीईआरटी भी फॉलो करेंगे, आर डी शर्मा भी करेंगे, ठीक है, तो वो आर डी शर्मा क्या है, रेफरेंस बुक्स हैं, तो वो लाइब्रेरी में होनी चाहिए। Then to classify and catalogue books. अब देखिए बुक्स की जो प्लेसमेंट है लाइब्रेरी में इस तरह की होनी चाहिए कि वो सर्च करनी ईजी हो। देखिए लाइब्रेरियन तो वहाँ पर होते ही हैं जो लाइब्रेरी के इंचार्ज होते हैं, लेकिन एक कैटलॉग होता है जिसको आप सर्च करके देख सकते हैं कि किस शेल्फ पे, किस रैक में आपकी जो रिक्वायर्ड बुक है वो पड़ी है, ठीक है। ये पॉइंट्स क्लियर हुए। अब देखिए हम देखते हैं importance of library, क्या इंपॉर्टेंस है इसकी।
फर्स्ट इज लाइब्रेरी क्या है? It is a means to expand and disseminate information. हमारे पास जो जानकारी है उसमें हम और ज़्यादा इंफॉर्मेशन जो है ऐड कर सकते हैं लाइब्रेरी में जाकर, बुक्स रीड कर कर, ठीक है। सारे पॉइंट्स जो हैं सिमिलर हैं, कुछ डिफरेंट लगा तो फिर मैं वो आपको एक्सप्लेन कर दूंगी, अदरवाइज आप इसको रीड कर सकते हैं, नोट डाउन कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। एनकरेज रीडिंग हैबिट्स, वही इन्हांस कर सकते हैं बच्चों की रीडिंग हैबिट्स को। Prepare students for competitive exams. अब कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स आता है, लाइक आप ये चीज़ें कर रहे हो सारी, ठीक है, तो आप आगे जाके सीटेट की प्रिपरेशन करोगे या फिर अगर जिस स्टेट में आप बिलोंग करते हैं उस स्टेट के टेट लेवल की पेपर की आप प्रिपरेशन करोगे, तो उसी तरह से क्या है लाइब्रेरी में जाकर जैसे ओलंपियाड्स होते हैं स्कूल में, तो ओलंपियाड की प्रिपरेशन कर सकते हैं बच्चे। ओलंपियाड के लिए बुक्स होते हैं नेशनल लेवल पर, इंटरनेशनल लेवल पर होते हैं, ठीक है, मैथ्स के, साइंस के, सभी सब्जेक्ट्स के ओलंपियाड्स होते हैं, तो उसके लिए प्रिपरेशन में बहुत हेल्प करती है लाइब्रेरी और उसमें प्रेजेंट जो बुक्स होती हैं। Then helps in research work. अब रिसर्च वर्क कौन करते हैं? टीचर्स करते हैं, रिसर्च करते हैं, थीसिस करते हैं, पीएचडी में भी होता है रिसर्च वर्क, है ना। तो सिर्फ स्टूडेंट, टीचर्स ही नहीं, स्टूडेंट्स भी रिसर्च करते हैं। कोई टॉपिक बच्चों को दे दिया कि आपने इसमें अपनी डिबेट करनी है, ठीक है, डिबेट करनी है, तो डिबेट के लिए आपके पास मटेरियल होना चाहिए, आप कुछ रिसर्च करेंगे उस पर, रिसर्च वर्क यहाँ पर कैरी ऑन होगा। Then motivate learning and creative thinking of students. अब लर्निंग की जो हैबिट है, या फिर हैबिट नहीं, हम कहते हैं कि लर्निंग का जो प्रोसेस है बच्चों का, वो उसमें मोटिवेट कर सकती है लाइब्रेरी, क्योंकि इतना सारा मटेरियल मिल जाएगा तो वैसे ही आपके पास बहुत सारा कंटेंट हो जाएगा लर्न करने के लिए, ठीक है। तो उसमें से आप सिलेक्ट कर सकते हैं कि आपने क्या इंफॉर्मेशन लर्न करनी है और क्या आपने छोड़नी है। देन क्रिएटिव थिंकिंग हम कहते हैं, क्योंकि इतना सारा मटेरियल होता है तो बच्चों का माइंड भी ना क्रिएटिवली सोचने लग जाता है। जैसे मैथमेटिकल सम्स होते हैं, एक सम को सॉल्व करने के मल्टीपल वेज हैं, शॉर्टकट्स बच्चा पढ़ रहा है तो उसमें के माइंड में क्रिएटिविटी आती है उन चीज़ों को लेकर। Then is updates our knowledge. अब नेचुरली हमारी जो लर्निंग है, हमारी जो दिमाग में हम चीज़ें सीखते हैं वो स्टैटिक नहीं है, डायनामिक है, क्योंकि विद द ग्रोइंग टाइम चीज़ें चेंज होती रहती हैं, अपडेट होती रहती हैं, तो हम अपने माइंड में भी उस इंफॉर्मेशन को अपडेट करते रहते हैं, नॉलेज को ऐड करते हैं अपने माइंड में जो हमें पहले से पता है। Develops habit of self study, ये पॉइंट ऑलरेडी ऑब्जेक्टिव्स में हम देख चुके हैं। देन सप्लीमेंट क्लासरूम टीचिंग। अब क्लासरूम टीचिंग, जब टीचर्स क्लासरूम में टीच करते हैं वहाँ पर टीचर्स को रेफर करना पड़ता है बुक्स के लिए, रेफर करना पड़ता है, एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन बच्चों को देनी पड़ती है हायर क्लासेस में, तो वो क्या है, सप्लीमेंट करता है क्लासरूम टीचिंग में। हेल्प्स इन करिकुलम एक्टिविटीज़। अब करिकुलम एक्टिविटीज़ क्या होती है, बच्चे ने पोइम रेसिटेशन में पार्ट लिया है, डिबेट में पार्टिसिपेट किया है, डिस्कशन हो रही है, स्टोरी टेलिंग कॉम्पिटिशन है, या फिर कोई भी इस तरह की करिकुलर एक्टिविटी है, तो वो कंसल्ट कहाँ पे करेगा, या तो टीचर से पूछेगा या फिर जाएगा लाइब्रेरी, अपना टॉपिक ढूंढेगा, बुक ढूंढेगा, या फिर जहाँ पर भी उसको अपना मटेरियल मिलता है, मैगजीन में मिलता है, जर्नल में मिलता है, वहाँ से वो असेस कर सकते हैं। Then is personality development. अब बच्चे की देखियो, अगर हम कहते हैं कि रीडिंग स्किल्स इंप्रूव होते हैं तो उसके हम कहते हैं ना लिंग्विस्टिक डेवलपमेंट। लिंग्विस्टिक यानी कि लैंग्वेज की स्किल के डेवलपमेंट होती है, तो लैंग्वेज डेवलपमेंट होती है, बच्चों में कॉन्फिडेंस आता है कि हम इस लैंग्वेज में अच्छे से इंटरेक्ट कर सकते हैं। जब हमारे पास बेटर इंफॉर्मेशन होती है ना, तो हमारी पर्सनालिटी वैसे ही डेवलप हो जाती है, क्योंकि कॉन्फिडेंस आता है कि हम डिफीट नहीं खाएँगे कहीं पर भी। Clear. Then is aesthetic and artistic skill development. Aesthetic होता है कि किसी भी चीज़ की सुंदरता को देखना, जैसे हम कोई आर्ट, आर्ट देखते हैं, किसी की पेंटिंग्स देखते हैं, ठीक है, उसकी सुंदरता को देखना, महसूस करना। Then is artistic skill development. चीज़ों को हम देखते हैं, पेंटिंग्स हैं, ड्राइंग्स हैं, या फिर कोई भी हम सीनरीज देखते हैं इस चीज़ों को, तो बच्चे में आर्टिस्टिक स्किल खुद डेवलप होते हैं, उनको पता लगता है कि कलर कॉम्बिनेशंस कौन से यूज़ करने हैं। Clear. Then is preserve cultural heritage. कैसे होगा ये? कल्चर के रिलेटेड जो भी हमारी एंशिएंट हिस्ट्री चली आ रही है उसके रिलेटेड सारी जानकारी लाइब्रेरी में होती है, वो बच्चे वहाँ से ले सकते हैं। बायोग्राफीज होती हैं, बिब्लियोग्राफीज होती हैं लाइब्रेरी में। Then it is a source of recreation, source of religious information. ये बिल्कुल इजी इजी पॉइंट्स आप इसको देख सकते हैं। Best utilization of leisure time, free time को बेस्ट वे से यूटिलाइज किया जा सकता है लाइब्रेरी जाकर। E library is open 24 hours. अब देखिए, अगर हम स्कूल की ट्रेडिशनल लाइब्रेरी से हटकर बात करें, अगर आपको सिर्फ आ जाए ना कि लाइब्रेरी, तो लाइब्रेरी आपकी इलेक्ट्रॉनिक लाइब्रेरी भी तो हो सकती है, तो ये पॉइंट भी आप ज़रूर मेंशन कर सकते हैं कि जो ई लाइब्रेरी होती है ना, 24 घंटे खुली होती है। जैसे आप फ़ोन पर ई लाइब्रेरी सर्च करके देखो गूगल पर क्या आता है, फिर मुझे कमेंट करके बताओ, ठीक है। देन यूजफुल फॉर पुअर और नीडी, जो लाइब्रेरी होती है नेचुरली बच्चे जो पुअर पीपल होते हैं तो वो खरीद तो सकते नहीं है बुक्स, तो रेफर तो कर सकते हैं ना लाइब्रेरी में से, इशू करवा सकते हैं। यूजफुल फॉर रूरल यूथ, अब हम अर्बन एरियाज में रहते हैं लेकिन जो रूरल एरियाज हैं वहाँ पर एजुकेशन बहुत लिमिटेड होती है, ठीक है। आजकल के टाइम में तो बहुत फैसिलिटीज़ हो गई, तो रूरल एरियाज़ में अगर लाइब्रेरी होती है तो वो रूरल यूथ के लिए, वहाँ के बच्चों के लिए बहुत हेल्पफुल होती है उनकी स्टडी के लिए। Then enhance creativity and divergent thinking skills. Divergent thinking skills means बच्चा एक चीज़ के मल्टीपल सॉल्यूशंस सोच सकता है, ज़्यादा फैलाव, जैसे सन होता है ना, ये सन है, ये इसकी रेज है, डाइवर्जेंट रेज, हर तरफ अपनी रोशनी फैलाता है। वैसे ही लाइब्रेरी क्या करती है, बच्चों के डाइवर्जेंट थिंकिंग स्किल्स को एनहांस करती, बढ़ा देती है। क्लियर? सो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा ये टॉपिक कंप्लीट होता है। I am sure इससे आपको हेल्प मिली होगी, स्टडी मटेरियल भी मिला होगा। सो वीडियो हेल्पफुल रही हो, इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Till then keep watching friends.